प्यारे बच्चों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है SELECTION HUB के यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आप सबको पता है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हम लोग देख रहे हैं 2021 वाले। तो इस सीरीज में आपको जो क्वेश्चंस करा दिए गए हैं वो आप, हम एक बार आपको बता देते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चंस आपको करा दिए गए हैं। तो मैथ में आपको पंकज सर ने टोटल एक दिसंबर के, एक दिसंबर के तीनों शिफ्टें करा दी हैं और इसके बाद 2 दिसंबर की भी 2 शिफ्टें हो चुकी हैं। और इसमें रीजनिंग के अभी एक भी पेपर नहीं आए हैं, जो कि आपको रीजनिंग के पेपर मिलने लगेंगे आगे। हिंदी के इसमें हमने 2 पेपर करा दिए हैं 1 दिसंबर वाले, और ये आज हम देख रहे हैं 1 दिसंबर का shift 3। ठीक है, आज हम लोग 1 दिसंबर का shift 3 देख रहे हैं। और जीएस में भी, जीएस में भी आपको 1 दिसंबर के तीनों पेपर मिल चुके हैं। ठीक है, यानी कि लगभग 1 दिसंबर आपका पूरा हो चुका है, तीन, ती-, तीन पेपर आपके हो चुके हैं। मैथ में भी और हिंदी में भी आज हो जाएगा और जीएस में भी हो जाएगा। सिर्फ रीजनिंग बचा हुआ 3 पेपर, ये भी हम आपको जल्दी करा देंगे। चलिए देखते हैं। और ये हमारा रिजल्ट है। जैसा कि अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो आपको बता दें कि सारे के सारे प्रीवियस ईयर करके करेंगे हम लोग, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपसे उम्मीद ये की जा रही है कि अगर आपको ले-, अ, लेक्चर्स दिए जा रहे हैं किसी भी तरह कोशिश करके, तो आप इन लेक्चर्स को पूरा कंप्लीट देखिए और नहीं पसंद आता है तो भी कमेंट कर दीजिए, और अगर, अगर आपको अच्छा लगता है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर कर दिया करिए। चलिए आगे देखते हैं। पहला क्वेश्चन आज का हम लोग देखेंगे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, तो पहला क्वेश्चन है कि शुद्ध वर्तनी बताएं, शुद्ध वर्तनी बताइए। तो इसमें देखेंगे शुद्ध वर्तनी क्या है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है लालसा, लालसा। तो आपको बता दें कि जो लालसा लिखा जाता है वो लालसा लिखा जाता है ऐसे, लालसा, ये आपका सही होता है लालसा। ठीक है, लालसा। इसके बाद लिखा हुआ है, आ, मत, मत्स्य, मत्स्य, मत्स्य ऐसे नहीं लिखा जाता है, ये होता है मत्स्य, मत्स्य, ये इस तरह से लिखा जाता है, मछली, मत्स्य, है ना। इसके बाद देखिए ये सैनिक कोई वर्ड नहीं होता, यहाँ पर शोणित वर्ड ये आपका सही लिखा हुआ है, शोणित ये आपका एग्जैक्ट सही लिखा हुआ है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन है जो कि आपका 1 दिसंबर shift 3, ये देख रहे हैं हम लोग, याद रखिए। चलिए देखिए, आंखों से परे, आंखों से परे का अर्थ होता है, आंखों से परे मतलब परोक्ष। आंखों से परे का क्या अर्थ होता है? आंखों से परे का अर्थ है परोक्ष, परोक्ष। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन क्या रहा है आपसे, निम्नलिखित शब्दों में शुद्ध वर्तनी को पहचानिए, शुद्ध वर्तनी को पहचानिए। तो यहां पर देखिए जो होता है आविष्कार, आविष्कार हम लोग हमेशा जो बोलते हैं, हमने हमेशा बोला है कि हिंदी में जो चीज आप बोलते हैं उसी को सही मान लेते हैं। तो जो आप बोलते हो वो बोलते हो आविष्कार, है ना, आविष्कार। लेकिन जो आपका सही होता है वो होता है आविष्कार, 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 आविष्कार। ठीक, तो ये होता है आपका आविष्कार।
ठीक है, तो आपका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, आपका राइट आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, आविष्कार। ठीक है, ये यहाँ पर गलत है, अविस नहीं होता है, अभी बड़ी की मात्रा लगी हुई है, यहाँ पे बड़े आ की मात्रा नहीं लगी हुई है, और यहाँ पे भी आपका आधा शाह होता है, इसलिए डी ऑप्शन भी आपका गलत हो जाएगा। तो बाकी सारे ऑप्शन गलत हो गए, एक ऑप्शन आपका राइट आंसर है बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है आपसे दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए, यानी इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन यहाँ पर जो ये रेखांकित भाग है इसकी जगह पर कौन सी चीज रखी जा सकती है, इसकी जगह पर कौन सी चीज नीचे के ऑप्शंस में रखी जा सकती है। तो लिखा हुआ है अपना दोष दूसरों के सिर क्यों जड़ते हो, अपना दोष दूसरों के सिर क्यों जड़ते हो। तो बच्चों यहाँ पर जड़ते हो नहीं आएगा, अपना दोष दूसरों के सिर क्यों फोड़ते हो नहीं आ सकता, गलत थोड़ा लग रहा है, अटपटा सा लग रहा है। दूसरों के सिर क्यों करते हो गलत लग रहा है, सेंटेंस बन नहीं रहा है, पढ़ने में समझ में आ रही है बात। दूसरों के सिर क्यों जोड़ते हो नहीं, दूसरों के सिर क्यों जोड़ते हो नहीं, दूसरों के सिर क्यों मढ़ते हो। दूसरों के सिर पर दोष मढ़ना मतलब गलती आपकी हो और आप उसका दोष जो है दूसरों के सिर पर डाल दो, ठीक, ये कहना चाह रहा है। तो आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D. Next question देखिए यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, अंधकार का विलोम चुनिए। क्या आपसे चीजें पूछी जा रही हैं, इन बात को ध्यान रखा करिए। अगर आपको 20 में से 18 क्वेश्चन एग्जैक्ट सही करने हैं तो आपको ये चीजें ध्यान देनी होगी कि क्या पूछ रहा है, विलोम पूछ रहा है, पर्यायवाची पूछ रहा है, दोनों चीजों में अंतर होता है। विलोम मतलब अपोजिट, अपोजिट। पर्यायवाची या फिर समानार्थी शब्द क्या होते हैं हमने बाकी के दोनों लेक्चर्स में बताया है, लेकिन आप लोगों को देखना ही नहीं है लेक्चर, समस्या ये है आपके साथ। पर्यायवाची और समानार्थी शब्द, समानार्थी ये एक ही चीजें होती हैं, ये दोनों पर्यायवाची और समानार्थी शब्द ये एक ही चीजें होती हैं, ठीक है। तो क्या चीज पूछ रहा है सवाल हमसे, ये बात हमको ध्यान में रखते हुए हमें आंसर करना, आंसर करना होता है, ठीक। चलिए देखते हैं अब अंधकार का क्या होता है। अंधकार का आंसर होता है आपका प्रकाश। अंधकार का क्या होता है? प्रकाश। उजाला का अंधेरा, उजाला का क्या हो जाएगा? अंधेरा। सूर्योदय का क्या होता है? सूर्यास्त। सूर्योदय का क्या होगा? सूर्यास्त, सूर्य अस्त, अस्त, ठीक। तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सूर्यास्त कैसे लिखते हैं देखिए, सूर्यास्त ये लिखते हैं इस तरह से सूर्यास्त, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है आपसे, क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे क्या कह रहा है देख लीजिए एक बार। दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द चुनिए, दिए गए शब्द का समानार्थी शब्द चुनिए। तो देख लेंगे यहाँ पर क्या कह रहे हैं, रंग का क्या होता है। अब समानार्थी पूछा है आपसे, यहाँ पर देखिए समानार्थी मतलब हमने अभी क्या बताया, समानार्थी मतलब होता है पर्यायवाची। समानार्थी मतलब क्या होता है? पर्यायवाची, ठीक। तो यहाँ पर पूछा है समानार्थी यानी पर्यायवाची, रंग का मतलब क्या होता है। अगर आपसे यहाँ पर विलोम पूछ देता, विलोम, तो आपसे विलोम होता है राजा, राजा मतलब बड़ा व्यक्ति, और राजा का अपोजिट हो जाता है यहाँ पर, विलोम हो जाता है आपका रंक।
रंक हो जाता है। ये होता है आपका विलोम, जब आपसे विलोम पूछता तब ये होता है राजा का रंक। लेकिन जब आपसे पर्यायवाची पूछ रहा है तो आपका होता है रंक मतलब क्या, गरीब, है ना, यानी कि दरिद्र, ये इसका पर्यायवाची है, यानी कि समानार्थी शब्द है, ठीक है, गरीब है ना, एक ही चीज है वो। रंक मतलब क्या, दरिद्र। चलिए आगे बढ़िए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपसे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भाण झोंकना। भाण झोंकना मतलब समय खोन, व्यर्थ करना या फिर समय खोना, तो यही आपका राइट आंसर होता है, भाण झोंकना। भाण झोंकना बोलते हैं इसको। अगर इसे एक एग्जाम्पल की तरह से हम समझेंगे तो ऐसा कुछ कह सकते हैं कि जब क्लास में पढ़ाई हो रही थी, जब कक्षा में पढ़ाई हो रही थी, तब तुम्हारा ध्यान कहाँ था, कहाँ था, क्या तुम भाड़ झोंक रहे थे? आप समझ पा रहे हैं इस चीज को? तो वही चीज कह रहा है कि भाड़ झोंकना का मुहावरे का अर्थ बताइए। तो इसका अर्थ होता है समय, समय व्यर्थ करना, समय व्यर्थ करना, ठीक है। चलिए, उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी चीज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर एट। उसके पास कैसा, कैसे धन है? क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा है, उसके पास ऑप्शंस देखिए, ऑप्शंस में क्या क्या लिखा हुआ है। लिखा हुआ है उसके पास फिलिंग द ब्लैंक, ये यहाँ पे खाली जगह है, यहाँ पे आपको भरना है। धन है कैसा, प्राप्त नहीं, प्राप्त नहीं होगा, उपयुक्त धन, उपयुक्त हो सकता है। देखते हैं आगे। अतल, अतल यहाँ पर नहीं आएगा, पर्याप्त धन है, तो ये कुछ सही लग रहा है आपका, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा कि उसके पास जितनी जरूरत है उतना पर्याप्त धन है। अगर पर्याप्त ऑप्शन में नहीं होता तो हम लगाते हैं कि हाँ ठीक है, उपयुक्त धन है, उपयुक्त से थोड़ा बेटर है पर्याप्त शब्द, इसलिए यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो पर्याप्त होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चंस देखेंगे फटाफट, इसमें बाकी कोई फालतू की बात करने का मतलब नहीं है। देखिए जिसको पढ़ाई करनी होगी वो करेगा और जिसको पढ़ाई नहीं करनी है वो नहीं करेगा। आप जबरदस्ती किसी से पढ़ाई नहीं करा सकते। पढ़ाई के बाद तो रनिंग भी है, हम तो रनिंग की भी गारंटी लेते हैं कि अगर आपने एग्जाम निकाल दिया तो हम आपकी रनिंग भी निकलवा देंगे, है ना। लेकिन हमारी गारंटी ले लेने से या हमारी तैयारी उंगली पकड़ के कान खींच के कराने से आप पढ़ाई नहीं करोगे। तो आपका मन है तो आप पढ़िए, नहीं मन है तो आप मत पढ़िए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन, जैसे 25 क्वेश्चन अभी प्रीवियस ईयर में हम लोग देख रहे हैं, चाहे वो मैथ में हो, चाहे रीजनिंग में हो, चाहे जीएस में हो, या फिर चाहे वो आपके हिंदी में हो, सेम पैटर्न पे आधारित आपको क्वेश्चंस दिखेंगे। जब भी आप तीन पेपर या चार पेपर कर लोगे प्रीवियस ईयर, तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। अब हम लोग ये तीसरा पेपर हिंदी का देख रहे हैं, तो इसमें आप एक पैटर्न देख रहे हो कि दो क्वेश्चन विलोम के मिल रहे हैं, दो पर्यायवाची के मिल रहे हैं, एक वाक्यांश के लिए एक शब्द मिल रहा है, फिलिंग द ब्लैंक के दो क्वेश्चन मिल रहे हैं, और इस तरह के कि सेंटेंस की जगह क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, इस तरह का भी आपको दो क्वेश्चन मिल जाता है। पैराग्राफ से पांच क्वेश्चन मिलते हैं। तो यही पैटर्न रहने वाला है ना भाई, क्यों परेशान हो रहे हो फालतू का।
है ना। ये क्लास वो क्लास आतंकवादी क्लास हो, पता नहीं कौन कौन से फालतू के बैच ज्वाइन किए पड़े हो, कोई मतलब नहीं है इन चीजों का। 60 दिन में आपको सिर्फ और सिर्फ प्रीवियस ईयर सिलेक्शन दिला सकते हैं। प्रीवियस ईयर चाहे आप खुद से लगा लो, चाहे हमारे साथ लगा लो, चाहे जैसे करो, लेकिन प्रीवियस ईयर आप नहीं लगाओगे तो आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। प्रीवियस ईयर के साथ साथ बहुत सारे बच्चे टेक्स्ट बुक पे मॉक भी दे रहे हैं, तो आप हाँ मॉक भी दे सकते हो, हमने भी आपको बताया था टेक्स्ट बुक आप ले सकते हो, ठीक। चलिए देखेंगे अब, दूर रहने वाले लोगों से हम अपनी बात दूरभाष यंत्र में कर सकते हैं, यंत्र में कर सकते हैं। तो अंडरलाइन जो चीजें हैं वो कह रहा है कि इन ऑप्शंस में से क्या इस जगह पर रख सकते हैं। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो इसलिए हम एक्सप्लेन कर रहे हैं कि इसकी जगह पर आप क्या रख सकते हो। तो आप देखिए, दूर रहने वाले लोगों से हम अपनी बात दूरभाष यंत्र द्वारा कर सकते हैं, दूरभाष यंत्र द्वारा कर सकते हैं। तो यही आपका राइट आंसर है कि द्वारा कर सकते हैं। दूरभाष यंत्र में, में कर सकते हैं, ये गलत, में नहीं आएगा, में नहीं कर सकते, दूरभाष यंत्र द्वारा कर सकते हैं, ठीक है, ये सही आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर टेन है आपका। यहाँ पे भी आपको रिक्त स्थान दिया हुआ है, रिक्त स्थान को आपको भरना है। कह रहा है सशस्त्र, सशस्त्र प्रहरी, यानी कोई ऐसा प्रहरी जिसके पास शस्त्र है, किस चीज की रक्षा कर रहे हैं, कोष, कुल, कोष या फिर कोष। तो आपने कुछ चीजें पढ़ी होंगी, धन कोष है ना, धन का कोष हो सकता है या किसी भी चीज का कोष हो सकता है। कुल मिला के अगर आपको ये चीज पता है कि कोष को लिखते कैसे हैं, कोष को ऐसे लिखते हैं, तो अगर आपको ये चीज पता है तो आप इसका राइट आंसर दे पाएंगे। सशस्त्र प्रहरी कोष की रक्षा कर रहे हैं, कोष। एग्जाम जो बना रहा है वो क्या जानना चाह रहा है आपसे, वो जानना चाह रहा है कि आपको अगर हिंदी आप बचपन से जान रहे हो, सुन रहे हो, या हिंदी में हिंदी वाला ऑप्शन चूज कर रहे हो, इसमें 20 हिंदी आएगा, 20 इंग्लिश इसमें आपको चुनना होगा इस बार। तो वो जानना चाह रहा है कि आप क्या हिंदी समझ पाते हो कि नहीं, है ना। तो वही चीज है कि अगर आपको शब्दों का ज्ञान है तो आप आसानी से चीजों को समझ पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है आपसे मुट्ठी गर्म करना। आप सब जानते हो मुट्ठी गर्म करने का क्या मतलब होता है। मुट्ठी गर्म करने का मतलब होता है रिश्वत देना, रिश्वत देना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 12 है आपका। इसमें वही रिक्त स्थान भरना है, सेम क्वेश्चन दे रहा है। अभी एक दो क्वेश्चन ऐसे आ चुके हैं रिक्त स्थान वाले, ये दूसरा क्वेश्चन है। भाषा में अभिव्यक्त विचार लिपि की, अगर आ, कह रहा है भाषा में जो भाषा होती है, जो लैंग्वेज होती है, भाषा में अभिव्यक्त विचार लिपि की किस चीज से फिलिंग the blank से सुरक्षित रहते हैं, लिपि की सहायता से सुरक्षित सुरक्षित रहते हैं, या लिपि की कृपा से सुरक्षित रहते हैं, लिपि की दया से सुरक्षित रहते हैं, या फिर लिपि की प्रेरणा से सुरक्षित रहते हैं। तो आप समझ पा रहे होंगे कि अगर कोई भाषा है तो अगर आप किसी भाषा में किसी विचार को अभिव्यक्त कर रहे हैं, अपने विचारों को आप किसी भाषा में बोल रहे हैं, तो वो कैसा होता है, लिपि की सहायता से सुरक्षित रहते हैं, लिपि की सहायता से सुरक्षित रहते हैं। ठीक, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन करें। समानार्थी शब्द दिमाग में सेट कर लीजिए, समानार्थी शब्द मतलब पर्याय, पर्यायवाची शब्द। ठीक, समानार्थी मतलब समान अर्थ बताने वाले, समान अर्थ यानी पर्यायवाची शब्द। तो सरस्वती किसको बोलते हैं? सरस्वती बोलते हैं ब्रह्मी को। ब्रह्मी, एक ब्रह्मी लिपि भी होती है, अगर आपने इतिहास पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में इस तरह के भी आपके दो क्वेश्चन मिल रहे हैं पूरे के पूरे पेपर में 25 में, तो मान के चलिए कि इस बार भी इस तरह टाइप के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। देखिए माध्यम तो ये, अच्छा इसमें किस पार्ट में आपके त्रुटि है ये आपको बताना है। ये आपका पार्ट ए है, एक है, ये आपका पार्ट दो है, ये आपका पार्ट तीन है, या फिर कोई त्रुटि नहीं है तो आपका चार, चार आंसर होगा। ठीक, देखते हैं। शिक्षा का माध्यम, शिक्षा का माध्यम तो हिंदी ही रहेगा, शिक्षा का माध्यम तो हिंदी ही रहेगा। अब ये किसी पैराग्राफ से आपके कुछ लाइन बीच से उठाई गई और लाके यहाँ पे डाल दी गई, तो आपके मन में इसको देखते ही कोई कई चीजें आ सकती हैं कि शिक्षा का माध्यम, यहाँ पे तो लगाने की जरूरत नहीं है, शिक्षा का माध्यम हिंदी ही रहेगा, एक ये भी सेंटेंस हो सकता है। लेकिन जो आयोग के द्वारा सही आंसर माना गया था वो आंसर ऑप्शन थ्री माना गया था। क्यों? क्योंकि इनका ये मानना था कि ये कहना चाह रहे हैं शिक्षा का माध्यम तो हिंदी ही रहेगी, हिंदी ही रहेगी, यहां पर घी होना चाहिए। अब इन्होंने कहां से उठाया होगा ये? ऐसे बहुत सारे आर्टिकल होते हैं जहां पर हिंदी और वर्सेस इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश के ऊपर डिबेट या फिर इससे रिलेटेड कुछ आर्टिकल होते हैं, तो वहां से इन्होंने इस लाइन को उठाया है और उसमें ये आपको इस तरह से बताने की कोशिश कर रहे हैं कि शिक्षा का माध्यम जो भी है, आप हिंदी कर लो चाहे इंग्लिश को प्राथमिकता दे लीजिए, चाहे जो कर लीजिए, शिक्षा का माध्यम तो हिंदी ही रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। हास, हास मतलब क्या होता है? हास मतलब इसका विलोम मतलब, हास मतलब होता है आपका हंसना, हास मतलब हंसना। ठीक, अब हंसना का रोना होता है, परिहास मतलब भी हंसना, गायन मतलब गाना, उपहास मतलब हंसी मजाक उड़ाना। तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा आपका रुदन हो जाएगा। हास मतलब हास का अपोजिट क्या हो जाएगा? रुदन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग देखेंगे फटाफट। देखिए इसमें भी वही चीजें दी गई हैं, यहाँ पे लाइन से देखिए किस ऑप्शन में आपका त्रुटि है ये बता रहा है। मैंने एक वर्ष तक उनकी प्रतीक्षा देखी, देखी नहीं होता है बच्चों, उनकी प्रतीक्षा क्या की, उनकी प्रतीक्षा की। काम ऐसे करिए कि आपकी प्रतीक्षा की जाए, है ना, आपको किसी की प्रतीक्षा ना करनी पड़े। चलिए तो यहाँ पर जो आपका त्रुटि हो जाएगा तीन नंबर में त्रुटि हो जाएगी, यानी कि आपका बी ऑप्शन जो है वो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कहना चाह रहा है, देखिए क्या कहना चाह रहा है नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन। मैं आपके जीवन, आपके सुखी जीवन की आकांक्षा करता हूं, मैं आपके सुखी जीवन की आकांक्षा करता हूं। तो यहां पर आपका पूछ रहा है कि रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द क्या है। अब इन्होंने प्रश्न में कोई शब्द रेखांकित किया ही नहीं है, है ना। तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि जो ये आकांक्षा है, ये शब्द आप यहां पर रेखांकित समझिए और अब इसका आंसर देने की का एक बार प्रयास करिए कि कौन सा इसका राइट आंसर हो सकता है, यानी इसकी जगह पर क्या आ सकता है। तो देखिए, मैं आपके सुखी जीवन की इच्छा करता हूं, नहीं, इच्छा करता हूं ये आपका सही नहीं लग रहा है पढ़ने में। मैं आपके सुखी जीवन की वासना करता हूं, ये भी आपका गलत है, वासना का यहाँ कोई मतलब नहीं है। इसके बाद देखते हैं, मैं आपके सुखी जीवन की कामना करता हूं, यहां पर आपका कामना आएगा, कामना करता हूं, ठीक। तो अगर आपकी हिंदी बोलचाल अच्छी है तो आप आराम से अच्छे क्वेश्चन अटेम्प्ट करके आ पाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर अठारह क्या लिखा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है यहाँ पर, पूछने योग्य वाक्यांश के लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द है। पूछने योग्य मतलब प्रवष्ट, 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 पूछने योग्य मतलब प्रवष्ट, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर, नेक्स्ट है आपका, जिसका भोग करना उचित हो, जिसका भोग करना उचित हो, जिसका भोग करना उचित हो वाक्यांश के लिए एक शब्द, इसका क्या आंसर होगा? देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, लिखा है जिसका भोग करना उचित हो भजन नहीं, जिसका भोग करना उचित हो भजन नहीं होगा, भुक्ति नहीं, जिसका भोग करना उचित हो भोजन ना, हाँ भोग्य होगा, जिसका भोग करना उचित हो भोग्य होता है वो, ठीक है, जिसका भोग करना उचित हो मतलब वो भोग्य, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अब अपना अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है कि दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है, यानी वही टाइप के क्वेश्चन, ये तीसरा प्रश्न है ऐसा। देख लीजिए आप पूरे 25 क्वेश्चन में अच्छे खासे क्वेश्चन ऐसे आ रहे हैं, सिर्फ कॉम्प्रिहेंशन पार्ट आ रहा है। अगर आपको लिखना आता है, आपने पढ़ा है, तो आपको आराम से आप क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाओगे। केवल यहाँ दो पुस्तकें रखी गई रखी हैं, केवल यहाँ दो पुस्तकें रखी हैं। अब यहां पर केवल, अगर यहां पर केवल लगा है तो यहां पर यहां की जरूरत नहीं है। सेंटेंस क्या सही हो सकता है? केवल दो पुस्तकें रखी हैं, ये भी सही सेंटेंस होगा। और चलिए मान लीजिए आपने यहां पर केवल को हटा दिया और सेंटेंस है यहां दो पुस्तकें रखी हैं, तो भी ये सही सेंटेंस हो जाएगा। यानी कि जो आपकी गलती है वो एक नंबर में ही गलती है, एक नंबर में, यानी एक नंबर मतलब तुरंत ए मत मार देना, एक नंबर में गलती है मतलब ऑप्शन नंबर बी यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, question number twenty one. Question number twenty one आपसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है, ये है आपका आर्टिकल, इसमें आपके पांच क्वेश्चन आते हैं इस तरह में, पूरा का पूरा एक सारा गद्यांश होता है, इसमें आपको फिलिंग द ब्लैंक दिए होंगे, ये आपको भरना है, ठीक है। अब देखिए वही चीज लिखी है, गद्यांश के रिक्त स्थान के लिए सर्वाधिक उपयुक्त शब्द कौन सा होगा, इन चार में से कौन सा आएगा एक नंबर पे। तो चिकित्सा।
संगीत के क्षेत्र में काफी नहीं, चिकित्सा संगीत के क्षेत्र में थोड़ी ना है, तो संगीत हो ही नहीं सकता। चिकित्सा कला के क्षेत्र में ना ना, चिकित्सा कला के क्षेत्र में नहीं होगा। कला के क्षेत्र में कैसे हो सकता है भाई? चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में। चिकित्सा किसमें आती है? विज्ञान में आती है। चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में काफी, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में काफी क्या, काफी। अब देखिए यहाँ पर आगे क्या आएगा, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में, यहाँ विज्ञान आ गया था 21 नंबर क्वेश्चन से, के क्षेत्र में काफी विषमता नहीं, प्रगति, काफी प्रगति हुई है चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में। अब सेंटेंस बन गया, देखिए, चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है। ठीक, चलिए सही है, प्रगति हुई है। आगे देखते हैं हम लोग, आगे पैराग्राफ को पूरा करेंगे धीरे धीरे। चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है, अनेक आसान बीमारियों से छुटकारा मिलने लगा है। नहीं, आसान बीमारियों से छुटकारा तो उसकी जरूरत ही क्या है, अगर आसान बीमारियां हैं तो। अनेक आकर्षक, आकर्षक बीमारियां भी होती हैं क्या? ये हो ही नहीं सकता। अनेक सरल बीमारियों से काफी छुटकारा मिलने लगा है। अगर बीमारी इतनी सरल है तो उससे छुटकारा क्यों चाहिए, मतलब फिर तो मिल ही जाएगा ना, फिर चिकित्सा विज्ञान की क्या जरूरत है। तो अनेक जानलेवा बीमारियों से छुटकारा, वो जानलेवा है तभी तुम उनसे छुटकारा पाना चाह रहे हो, है ना, क्योंकि जान जाने से ही तो डर है आपका वो। तो जानलेवा बीमारियां, जानलेवा जो जान ले सकती हैं, ठीक। तो यहाँ पर हमने देखा किस तरह से चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है, अनेक जानलेवा बीमारियों से छुटकारा मिलने लगा है। उसने, उसने आगे देखिए यहाँ पर क्या फिल हो सकता है, क्या भर सकते हैं। उसने डॉक्टर को सुंदर और नहीं, डॉक्टर को सुंदर, उसने कर्मचारी को सुंदर और नहीं, उसने अस्पताल को सुंदर और नहीं, उसने जीवन को, अगर जीवन से जुड़ी हुई बात हो रही है यहाँ पर, तो उसने जीवन को सुंदर और कैसा बना दिया है, कैसा बना दिया है। यहाँ पर देखिए कल्पनाशील या दीर्घ, तो जब जाहिर सी बात है आपको बीमारियों से छुटकारा मिलेगा, आपको, आपको जानलेवा बीमारियों से छुटकारा मिलेगा, तो आपका जीवन छोटा थोड़ी ना होगा, कैसा हो जाएगा, दीर्घ हो जाएगा। आप, आपका जीवन दीर्घ हो जाएगा, आपका जीवन लंबा हो जाएगा, आपकी आयु क्या होगी, बढ़ जाएगी, आपकी आयु बढ़ जाएगी। ठीक है, तो देखिए चिकित्सा विज्ञान के क्षेत्र में काफी प्रगति हुई है, अनेक जानलेवा बीमारियों से छुटकारा मिलने लगा है, उसने जीवन को सुंदर और कैसा, दीर्घ बना दिया है। तो ये बच्चों हमारे आज के 25 क्वेश्चन थे, और हम आपको बता दें कि क्या-क्या चीजें हम लोग यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। तो देख लीजिए एक बार, 1 दिसंबर आप देख पा रहे होगे यहाँ पर, 1 दिसंबर 2021 के पेपर Shift 1, Shift 2 और शिफ्ट सॉरी यहाँ पर थ्री आएगा, आप इसे थ्री समझिए। शिफ्ट वन, टू और थ्री, ये तीनों शिफ्टें जो है आपकी ये कंप्लीट हो चुकी हैं, ठीक है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप शेयर कर दीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर लीजिएगा, आपका मन करे तो अच्छा लगा हो तो। और बहुत ही स्पीड में हम करेंगे, आप ये मान के चलिए कि आगे आने वाले दस दिनों के अंदर, पंद्रह दिनों के अंदर, पंद्रह दिनों के अंदर जो है ये आपके हिंदी के पेपर, जो आपके हिंदी के बासठ शिफ्टें हैं, ये आपकी हिंदी की बासठ शिफ्टें और जो आपकी रीजनिंग है, रीजनिंग के भी बासठ के बासठ पेपर लगभग खत्म कर देंगे इसी महीने। ये पूरा का पूरा नवंबर महीने का काम है। और जो मैंने कहा है 2021 के सारे चैप्टर वाइज पेपर कराने का 2021 के, तो इसमें आपको हिंदी और रीजनिंग मैं करा रहा हूं, हिंदी रीजनिंग हम आपको कंप्लीट करके दे देंगे, ठीक है। बाकी मैथ्स आपको पंकज सर पढ़ा रहे हैं, मैथ्स तो मैथ्स में ऐसा है कि उनका हुआ है सिलेक्शन, आप सब जानते हैं, तो ये देखने वाली बात होगी। अब वो अगर उनके पास टाइम होगा तो वो मैथ्स करा पाएंगे, वरना मुश्किल है कि आप वो मैथ्स करा पाएं। आप लोग सही रिव्यू भी नहीं देते हैं उनके वीडियोस पे, लाइव भी नहीं, उन्होंने आज मॉर्निंग में लाइव किया तो लाइव भी आप लोग नहीं आते, कमेंट सेक्शन में कमेंट भी आपका नहीं दिखता। तो एक अगर कोई एफर्ट दे रहा है आपके लिए, प्रयास कर रहा है, तो आपको कोशिश करनी चाहिए, आपको अपना भी बेस्ट करना चाहिए। शेयर कर दिया करिए, अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप अनसब्सक्राइब भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप जुड़े हैं, आप हैं साथ और आपने फॉर्म फिल किया है, आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो सभी लोगों का सिलेक्शन हुआ है, चाहे वो मेरा हो, चाहे आपके रजत सर हो, रजत सर ने भी पढ़ा रहा है, पढ़ाया है, उनके बहुत सारे एग्जाम निकले हुए हैं। और पंकज सर का तो अभी आया रिजल्ट, आप सब देख ही रहे हो, और पहले का भी सीएचएसएल का भी रिजल्ट आप सबने देखा है। तो रिजल्ट सबके पास है और बस ये है कि आपको सही गाइडेंस को दे सकता है तो वो हम लोग दे रहे हैं जितना हम लोग से हो पा रहा है। बाकी आपको प्रयास करना है, आपको भरोसा करना होगा कि आपको भरोसा किस पे करना है। बहुत सारे लोग ऐसे कोर्सेज बेचते हैं, कोर्स आपको अगर वो कोर्स में सब कुछ दे देंगे तो फिर आप तैयारी क्यों करोगे भाई, सबका सिलेक्शन नहीं हो जाएगा, है ना, सबका सिलेक्शन ही हो जाएगा, फिर आप तैयारी क्यों कर, आगे क्यों करोगे। तो इसीलिए कोर्स में भी आपको पता है दो महीने के कोर्स में कुछ नहीं हो जाता। प्रीवियस ईयर लगाने से, उन्हीं के कॉन्सेप्ट पे काम करने से ही सिलेक्शन होगा। जिनका सिलेक्शन हुआ है अगर आप उनसे बात करके पूछोगे ना, किसी से ही पूछ लीजिए, आपकी जान पहचान में जो भी तैयारी कर रहे हो या जिनका हुआ हो, तो वो भी आपसे यही बातें कहेंगे कि सिलेक्शन प्रीवियस ईयर से ही होगा और जो कट ऑफ होने वाला है वो 57 से 65 क्वेश्चंस के बीच जाने वाला है, ठीक है। ये भी मैं बता दे रहा हूं आपको। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच. जय हिंद, जय भारत।